दोस्तों, आज के वीडियो में हम polity के टॉप 110 क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। ये सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो किसी न किसी govermentexams में पूछे जा चुके हैं। अगर आप UP police constable exam की तैयारी कर रहे हैं तो वहां पर भी 2 से 4 क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे ऐसे ही एग्जाम से रिलेटेड हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है हमारा, भारत के वित्त आयोग का गठन कौन करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति। भारत के वित्त आयोग का गठन जो है राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, राज्य के महाधिवक्ता को हटाने का अधिकार किसके पास है? तो सही आंसर हो जाएगा राज्यपाल, option number C. Next question है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के कारण राज्य सूचना आयोग का गठन हुआ? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, 2005 की सूचना का अधिकार, 2005 की सूचना का अधिकार अधिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल लोकसभा वाद विवाद किस भाषा में मुद्रित होते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में। नेक्स्ट है हमारा, उत्तर प्रदेश की संसदीय सीटों यानी राज्यसभा की संख्या कितनी है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, 31। नेक्स्ट, लोकसभा की निश्चित सदस्य संख्या क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा 545, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में अधीनस्थ न्यायालयों के संगठन को विनियमित करने के प्रावधान है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका लेख 233 से 237 के अंतर्गत। नेक्स्ट, कौन सा अनुच्छेद समाज के गरीब और कमजोर वर्गों को मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करता है और सभी के लिए न्याय सुनिश्चित करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका अनुच्छेद उनतालीस ए। अगला क्वेश्चन हमारा, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number A, Kolkata. Next है हमारा, जनहित याचिका की अवधारणा किस देश में उत्पन्न हुई? तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number D, USA. Next question, प्राकलन समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन नंबर डी। यहां पे दोनों ऑप्शन सेम आ गए हैं, तो सी और डी दोनों ही हमारे सही हैं। नेक्स्ट है हमारा, संविधान का कौन सा भाग संसद के संगठन, संरचना, अवधि, अधिकारियों, प्रक्रियाओं, विशेषाधिकारों, शक्तियों आदि से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाएगा भाग 5, ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट है, राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांतों को किस देश के संविधान से अपनाया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number D, Ireland. Next question, नए राज्य के निर्माण या राज्य के नाम में परिवर्तन के लिए निम्नलिखित में से किस अनुसूची में संशोधन की आवश्यकता है? तो सही आंसर होएगा ऑप्शन नंबर ए, पहली अनुसूची। नेक्स्ट है हमारा, स्वतंत्र आधुनिक भारत के इतिहास में पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान निम्नलिखित अधिकार प्रदान नहीं करता? ऑप्शन है हमारा समान आवास का अधिकार, समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, धर्म का पालन करने का अधिकार। तो इसका सही आंसर होएगा हमारा समान आवास का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष में सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया कि शारीरिक स्वायत्तता के एक व्यक्ति के यौन अभिविन्यास के दायरे में आती है और निजता के अधिकार के अंतर्गत आती है? तो राइट आंसर हो जाएगा सन 2017 में, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों के अधिकार क्षेत्र में आता है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका मौलिक अधिकारों का संरक्षण, मौलिक अधिकारों का संरक्षण। नेक्स्ट है हमारा, मुख्यमंत्री के वेतन और भत्ते कौन तय करता है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, राज्य विधानमंडल। नेक्स्ट, भारतीय गणराज्य का दूसरा राष्ट्रपति कौन था? तो सही आंसर हो जाएगा इसका doctor S Radhakrishnan, doctor S Radhakrishnan. Next question, यह कौन सुनिश्चित करता है कि भारत की संचित निधि से कोई भी धन संसद की स्वीकृति के बिना खर्च न किया जाए? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। अगला क्वेश्चन, किस अनुच्छेद में शिक्षा व सेना क्षेत्र की उपाधियों को छोड़कर भारतीय संविधान में ब्रिटिश शासनकालीन उपाधियों को समाप्त कर दिया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका अनुच्छेद 18 में, अनुच्छेद 18 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान की अंतरात्मा किसे कहा है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका मूल अधिकार, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान में लिए गए स्रोतों में से सत्ययुग में कौन सा है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, यानी संविधान संशोधन दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है, संसदीय प्रणाली ब्रिटेन से, मूल अधिकार अमेरिका से, यानी सारे हमारे सही आंसर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संप्रभुता का निवास है।
तो राइट आंसर होएगा जनता में, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, यदि स्पीकर सदन के एक सदस्य को इसलिए बोलने से रोकता है कि अन्य सदस्य बोल सकें तो इसको कहा, क्या कहा जाता है? तो सही आंसर होगा इसका मंच समर्पण करना, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारा, संविधान के 21वें संशोधन द्वारा संविधान की 8वीं अनुसूची में से कौन सी भाषा शामिल की गई? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, सिंधी। 21वें संशोधन में जो है सिंधी भाषा को शामिल किया गया। नेक्स्ट है हमारा, भारत के राष्ट्रीय ध्वज को कब स्वीकार किया गया था? तो सही आंसर हो गया इसका 22 जुलाई 1947। 22 जुलाई 1947 को जो है राष्ट्रीय ध्वज को स्वीकार किया गया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, मूल संविधान में कुल कितने अनुच्छेद थे? तो मूल अनुच्छेद की बात की जाए तो मूल अनु-, संविधान में जो है 395 अनुच्छेद थे। नेक्स्ट है हमारा, संविधान सभा का गठन निम्न में से किसके अंतर्गत प्रस्तावित किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका कैबिनेट मिशन योजना, कैबिनेट मिशन योजना। अगला क्वेश्चन, लोकसभा की बैठक को किस प्रकार समाप्त किया जा सकता है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी के द्वारा, यानी स्थगन द्वारा, भंग करके, सत्रावासन द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ज्योति बासु ने त्यागपत्र देने से पूर्व कितने वर्षों तक इस पद को संभाला था? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, 23 वर्षों तक। नेक्स्ट, निम्न में से भारत के संविधान में किसकी स्थापना के बारे में नहीं कहा गया? तो सही आंसर हो जाएगा योजना आयोग, योजना आयोग। अगला क्वेश्चन, पंचायती राज प्रणाली में ग्राम पंचायत का गठन होता है। तो सही आंसर हो जाएगा ग्राम स्तर पर, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारा, वर्तमान में संविधान के कुल कितने मूल कर्तव्यों का उल्लेख है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 11 मूल कर्तव्य। नेक्स्ट है, बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम 1985 किससे संबंधित है? तो सही आंसर हो जाएगा दल बदल तथा अर्हताएं। नेक्स्ट, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अपना प्रतिवेदन देता है, यानी किसको देता है? तो सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति को, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से उच्च न्यायालय की सबसे पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? तो राइट आंसर हो जाएगा Leela Seth, option number B. Next question, राष्ट्रपति को कौन सहायता एवं मंत्रणा देता है? तो राइट आंसर हो जाएगा संघीय मंत्री परिषद, ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? तो राइट आंसर होएगा अनुच्छेद 110 में, अनुच्छेद 110 में। अगला क्वेश्चन, एक गैर सदस्य के रूप में संसद के किसी एक सदन की कार्रवाई में भाग ले सकता है, यानी कौन ले सकता है? तो इसका सही आंसर होएगा महान्यायवादी, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है हमारा, संविधान के किस भाग में तीनों सोपानों में पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है? तो राइट आंसर होएगा भाग 9 में, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो सही आंसर होएगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन, 44वें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के अनुच्छेद 352 में किस शब्द के स्थान पर सशस्त्र विद्रोह शब्द रखे गई? तो राइट आंसर हो जाएगा आंतरिक अशांति, आंतरिक अशांति। अगला क्वेश्चन, समानता का अधिकार भारतीय संविधान के किन 5 अनुच्छेदों में दिया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 14 से 18, अनुच्छेद 14 से 18। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के व्याख्याकार और संरक्षक कौन है? तो सही आंसर होगा सर्वोच्च न्यायालय, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन हमारा, भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से क्या संवैधानिक निकाय या संस्था है? तो सही आंसर हो जाएगा वित्त आयोग, option number A. Next question, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया था? तो सही आंसर हो जाएगा आयरलैंड, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान की कौन सी विशेष व्यवस्था दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ली गई है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका संविधान संशोधन, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट, भारत के संविधान में संघीय शब्द की जगह किन शब्द को स्थान दिया गया है? तो सही आंसर होएगा राज्यों का संघ, भारत को जो राज्यों का संघ कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, अखिल भारतीय सेवा में शामिल नहीं है? तो सही आंसर है विदेश सेवा, भारतीय विदेश सेवा, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारा, केंद्र राज्य वित्तीय संबंधों का निर्धारण कौन करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा वित्त आयोग, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, प्रत्यक्ष निर्वाचन किसे कहते हैं? तो सही आंसर जनता द्वारा प्रतिनिधि को चुनना, इसी को हम प्रत्यक्ष निर्वाचन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य किसको त्यागपत्र देते हैं? तो सही आंसर होगा राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन हमारा, भारतीय पुलिस सेवा का प्रशिक्षण कहां पर होता है? तो राइट आंसर होगा Hyderabad, option number B.
नेक्स्ट है हमारा, शिक्षा को किस संविधान संशोधन द्वारा राज्य सूची से हटाकर समवर्ती सूची में शामिल किया गया? तो राइट आंसर होएगा बयालीसवें संशोधन द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन हमारा, सरकारी आयोग से संबंधित है। तो राइट आंसर केंद्र राज्य संबंधों से, केंद्र राज्य संबंधों से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में निर्वाचन सूची तैयार करने की जिम्मेदारी किसकी है? तो सही आंसर होएगा निर्वाचन आयोग, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय आपातकाल में संशोधन की संघीय प्रकृति को क्या क्या होता है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका वैसी ही बनी रहती है, option number C. Next question, देश में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा कब की गई थी? तो ये की गई थी 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ, ऑप्शन नंबर ए, 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को जो है देश में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई थी। अगला क्वेश्चन हमारा, भारत का राष्ट्रपति किस प्रकार के आपातकाल की उद्घोषणा कर सकता है? तो सही आंसर होगा सभी, यानी राष्ट्रीय आपातकाल, राज्य संवैधानिक आपातकाल, वित्तीय आपातकाल, यानी ये सारे हमारे सही हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार के खर्च को नियंत्रित करने का एकमात्र अधिकार निम्नलिखित में से किसके पास है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संसद, संसद के पास होता है। अगला क्वेश्चन, राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन थी? तो सही आंसर होगा Nargis Dutt, option number C. अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है। तो सही आंसर है सभी, यानी हथियारबंद विद्रोह के आधार पर, बाहरी आक्रमण के आधार पर, युद्ध के आधार पर, यानी ये सारे हमारे ऑप्शन सही हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन हमारा, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद का ये मामले की जांच कौन करेगा? तो राइट आंसर हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय, ऑप्शन नंबर ए, भारत का सर्वोच्च न्यायालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के चुनाव का तरीका किस देश से लिया गया है? तो सही आंसर होगा आयरलैंड, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान की निम्नलिखित अनुसूची में से कौन सी राज्यसभा में सीटों के आवंटन से संबंधित है? तो सही आंसर होगा अनुसूची चार, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, हमारे राष्ट्र के समक्ष लोगों की आशाओं और आकांक्षाओं के साथ साथ आदर्शों का भी वर्णन किया गया है। तो सही आंसर है प्रस्तावना में, ऑप्शन नंबर बी।
अगला क्वेश्चन है हमारा, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्र सरकार राज्य सरकारों को निर्देश दे सकती है? तो सही आंसर होएगा अनुच्छेद 256। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति और न्यायपालिका की स्वतंत्रता का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number D, America. Next question है हमारा, धन विधेयक केवल प्रस्तुत किया जाता है। तो राइट आंसर होगा लोकसभा में, ऑप्शन नंबर ए, केवल लोकसभा में। नेक्स्ट है हमारा, संसद में किस वर्ष में इकसठवें संशोधन अधिनियम द्वारा मतदान की आयु 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी? तो राइट आंसर होगा उन्नीस सौ नवासी, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है हमारा, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अनुसार संसद में भारत के राष्ट्रपति और दोनों सदन शामिल होते हैं? तो राइट आंसर होएगा अनुच्छेद 79। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका फारसी, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो इसका सही आंसर रहेगा 9 दिसंबर 1946। 9 दिसंबर 1946 की जो है संविधान की पहली बैठक हुई थी। अगला क्वेश्चन हमारा, अस्पृश्यता उन्मूलन किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो सही आंसर होगा अनुच्छेद 70 है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट हमारा, पंचायती राज है। तो सही आंसर होगा राज्य सूची, राज्य सूची। क्या गुवाहाटी उच्च न्यायालय की न्यायपालिका है? तो इसका सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सभी, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, असम। अगला क्वेश्चन हमारा, भारत के निर्वाचन आयोग के चुनावों में चुनावों से कौन सा चुनाव संबंधित नहीं है? तो सही आंसर हो जाएगा राज्यों की पंचायतें और नगर पालिकाएं, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हमारा, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में से किस अनुच्छेद का संबंध अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से है? तो सही आंसर होगा अनुच्छेद इक्यावन, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हमारा, भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्यों का निर्वाह किया जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, चार ए, चार ए, भाग चार ए में। नेक्स्ट हमारा, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री का नाम क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा Sardar Vallabh Bhai Patel, option number D. Next है हमारा, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत जीवन और स्वतंत्रता का संरक्षण शामिल है? तो सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 21, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारा, भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो से संबंधित है? यानी दूसरा अनुच्छेद जो है किससे संबंधित है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का संविधान निम्न आयु वर्ग के सभी बच्चों को शिक्षा के अधिकार की गारंटी देता है। तो राइट आंसर होगा 6 से 14 वर्ष, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय नागरिकों का मौलिक कर्तव्य नहीं है? तो सही आंसर होगा इसका संपत्ति इकट्ठा करना, यानी ऑप्शन नंबर सी, संपत्ति इकट्ठा करना जो मौलिक कर्तव्य नहीं है। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से भारत सरकार के किस अधिनियम को भारत का लघु संविधान कहा जाता है? तो राइट आंसर होएगा बयालीसवां, ऑप्शन नंबर बी, बयालीसवां संशोधन अधिनियम 1976। नेक्स्ट है हमारा, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किसकी सिफारिश पर की गई थी? तो सही आंसर होएगा 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। नेक्स्ट है हमारा, भारतीय संविधान के किस भाग में अल्पसंख्यकों के लिए विशेष प्रावधान किया गया है? तो सही आंसर होएगा भाग 3 में, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारा, विश्व हिंदू परिषद, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, बजरंग दल आदि किस राजनीतिक दल के दबाव समूह है? तो सही आंसर होगा option number B, Bhajpa. Next question, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के प्रशासक को क्या कहा जाता है? तो सही आंसर होगा इसका उपराज्यपाल, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट, वर्तमान समय में लोकसभा की 543 सीटों में से कितनी सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं? तो सही आंसर होएगा ऑप्शन नंबर डी, 84 सीटें। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत अनुसूचित जाति या जनजाति के सदस्यों को लोकसभा में आरक्षण प्रदान किया गया है? तो सही आंसर होएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 330। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन व्यक्ति अनुसूचित जाति या जनजाति का सदस्य है, इसका निर्धारण करने का अधिकार किसको होता है? तो सही आंसर होएगा राष्ट्रपति को, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से किस संशोधन द्वारा 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का मौलिक अधिकार बनाया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा छियासीवां, ऑप्शन नंबर डी, छियासीवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट है हमारा, समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष शब्दों को प्रस्तावना का हिस्सा बनाया गया था, यानी किस संशोधन में बनाया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, बयालीसवां संविधान संशोधन। अगला क्वेश्चन है हमारा, वर्तमान समय में लोकसभा की 543 सीटों में से कितनी सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा उसका ऑप्शन नंबर ए, 47।
अगला क्वेश्चन, किसके शासनकाल के दौरान संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया था? तो सही आंसर होगा इसका option number B, Morarji Desai सरकार में। भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को संविधान में कब शामिल किया गया? तो सही आंसर होएगा सन 1976, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है हमारा, भारतीय संविधान में किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख है? तो सही आंसर होएगा 343 से लेकर 351 तक, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारा, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागालैंड राज्य के संबंध में विशेष उपबंधों का प्रावधान किया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा 371 क, अनुच्छेद 371 क। नेक्स्ट है हमारा, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की शक्ति प्रदान करता है? तो सही आंसर होएगा अनुच्छेद 143। नेक्स्ट, सिक्किम भारत का 22वां राज्य बना, यानी किस संशोधन द्वारा बना था? तो सही आंसर होएगा डी, ऑप्शन नंबर डी, 36वें संविधान संशोधन द्वारा। नेक्स्ट है हमारा, विधान परिषद का सदस्य कितने वर्षों के लिए निर्वाचित होता है? तो राइट आंसर होगा 6 वर्षों के लिए, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारा, यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों देश से बाहर हों तो उस स्थिति में उनके कार्यभार को कौन ग्रहण करेगा? तो राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सी, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट हमारा, भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ यानी कब हुआ था? तो सही आंसर होएगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है संविधान पूर्ण रूप से तैयार हुआ था। नेक्स्ट हमारा, निम्नलिखित में से किसके द्वारा भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के पद का सृजन किया जाता है या किया गया था? तो सही आंसर होगा संविधान द्वारा, option number B. Next question, निम्न में से किसको हटाने का प्रावधान संविधान में नहीं है? तो सही आंसर होगा option number C, governor. Governor को हटाने का प्रावधान संविधान में नहीं है। और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में कौन विधायन सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता है? तो सही आंसर होगा अनुच्छेद 14, ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों इस वीडियो में हमने आपके लिए टॉप 110 क्वेश्चंस को कवर किया है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।